नमस्ते। इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे placement of sixth lord in twelfth house के बारे में। देखिए, अगर मैं बृहत पराशर होरा शास्त्र की बात करूं तो वो इस कॉम्बिनेशन में बोलते हैं व्यय भाव में हो तो वयसन में खर्च करने वाला, विद्वानों का द्वेषी और जीव का हिंसक होता है। यानी उन्होंने ये जो रिजल्ट्स इस कॉम्बिनेशन को दिए हैं वो ये कहते हैं कि ऐसे लोग जो हैं बाय नेचर क्रूअल होते हैं और बहुत पॉजिटिव रिजल्ट्स इस कॉम्बिनेशन को बृहत पराशर होरा शास्त्र नहीं दे रही है। इन प्रैक्टिस मैंने जो इस कॉम्बिनेशन के रिजल्ट्स देखे हैं, आइए मैं वो आपके साथ शेयर करता हूँ। देखिए, बहुत लोग इस कॉम्बिनेशन को इतना अच्छा नहीं मानते हैं, बोलते हैं कि अगर Sixth Lord ट्वेल्थ में प्लेस्ड होता है तो ऐसे लोग डिजीज्ड होते हैं, उनको हेल्थ इश्यूज हो सकते हैं, एक्सपेंसेस उनके हाई रहते हैं, Enemies उनके रहते हैं, प्रॉब्लम्स रहती हैं। बट अगर इस कॉम्बिनेशन को हम ध्यान से देखें तो यहाँ क्या हो रहा है, Sixth Lord जो है वो अपने से सेवन्थ में जा रहा है, मतलब अपने से छाया ग्रह में जा रहा है। देखिए, छाया ग्रह का कंसेप्ट मैंने कभी आप लोगों के साथ डिस्कस नहीं किया, बट अभी जब हम सेवन्थ हाउस की सीरीज़ करेंगे तो मैं इसके ऊपर भी टच अपॉन करूँगा कि छाया हाउस क्या होता है। हर घर का सेवन्थ हाउस उसका छाया घर होता है। तो यहाँ पे क्या हो रहा है कि Sixth Lord अपने से सेवन्थ में जा रहा है, अपनी छाया के घर में जा रहा है। अगर हम विपरीत राजयोग योगों की बात करें तो ये Sixth Lord जब ट्वेल्थ में चला जाता है तो ये हर्ष योग बनाता है, यानी योग ऑफ हैप्पीनेस, क्योंकि यहाँ पे सिक्स्थ जो है वो हाउस ऑफ लॉस में चला गया है, twelfth house में। तो जब भी Sixth Lord ट्वेल्थ में होगा तो ऐसे लोगों की जो लाइफ है, जो मैंने इन प्रैक्टिस देखी है, अगर वो एफ्लिक्टेड नहीं होगा तो डिजीज़ फ्री होती है, लिटिगेशन फ्री होती है, उनकी लाइफ में इतनी प्रॉब्लम्स नहीं रहती हैं। अब अगर हम इनके प्रोफेशंस की बात करें, because sixth house जो है वो प्रोफेशन से भी जुड़ा हुआ है, उसको भी रिप्रेजेंट करता है कि आदमी किस प्रकार की लाइन में जाता है। तो मैंने इन प्रैक्टिस देखा है कि अगर सिक्स्थ का ट्वेल्थ के साथ संबंध बन रहा है तो ऐसे लोग मेडिकल रिलेटेड प्रोफेशंस में हो सकते हैं जहाँ पे उनको हॉस्पिटल जाना पड़ सकता है काम करने के लिए। तो इसलिए जो डिजीज़ की बात लोग करते हैं या कई जगह लिखा भी हुआ है कि ऐसे लोगों को डिजीज़ की प्रॉब्लम रहती है, तो अगर इफ्लिक्शन नहीं होगी यहाँ पे तो ऐसे लोगों को काम करने के लिए हॉस्पिटल जाना हो सकता है, उनको काम करने के लिए जेल जाना हो सकता है, because twelfth house jail को रिप्रेजेंट करता है। फॉरेन सेटलमेंट की बात करें तो मैंने ऐसा देखा है कि जब सिक्स लॉर्ड ट्वेल्थ में प्लेस्ड होता है और अगर किसी प्रकार ये टेंथ के साथ संबंध रखे यहाँ पे प्लेस होके, तो ऐसे लोगों को कुछ ना कुछ कॉन्ट्रैक्चुअली जॉब के लिए कुछ सालों के लिए विदेश जाना पड़ सकता है। अगर फॉरेन सेटलमेंट के कॉम्बिनेशंस होंगे इस चार्ट के अंदर तो ये लोग परमानेंटली भी बाहर सेटल हो सकते हैं। तो इन प्रैक्टिस मैंने इस कॉम्बिनेशन के इतने ख़राब रिजल्ट्स नहीं देखे हैं कभी भी। ओवरऑल मैंने इसके ठीक ठाक रिजल्ट्स देखे हैं। हाँ, अगर यहाँ पे ये सिक्स लॉर्ड ट्वेल्थ में एफ्लिक्टेड हो जाए तो उस केस में सडन इलनेस किसी प्रकार की एकदम से इन लोगों को आ सकती है, सडन एक्सीडेंट आ सकता है जिसकी वजह से शॉर्ट टर्म के लिए कोई प्रॉब्लम आए। तो जब भी ये कॉम्बिनेशन सिक्स लॉर्ड इन आप twelfth house देख रहे हैं तो देखिए यहाँ पे एफ्लिक्शन कितनी है इस कॉम्बिनेशन के ऊपर, और दशास के थ्रू ट्रेस करके आप अगर कोई नेगेटिव इवेंट होने वाला है तो वो भी देख सकते हैं। बट जनरली अगर सिक्स लॉर्ड या एट्थ लॉर्ड ट्वेल्थ में प्लेस्ड होगा और अगर आपस में तीनों ये घरों के प्लैनेट्स जुड़े होंगे तो ओवरऑल ये कभी भी नेगेटिव रिजल्ट्स नहीं देता है, पॉजिटिव रिजल्ट्स ही देता है। तो ये मेरे कुछ thoughts sixth lord in twelfth house के बारे में। धन्यवाद।